पूरा Jharkhand cashless होने वाला है। Jharkhand सरकार की ओर से ई ट्रांजैक्शन को लेकर उठाए गए कदमों की बात, ये बात कहना शायद गलत नहीं होगा। सरकार के साथ साथ रांची पुलिस प्रशासन भी नया कीर्तिमान स्थापित करने की कोशिश में है और यह कोशिश पुलिस को cashless ट्रांजैक्शन की ट्रेनिंग देकर हो रही है।
Jharkhand होगा cashless, ई ट्रांजैक्शन को बढ़ावा। मुख्यमंत्री का ऐलान, हर जिला प्रखंड हो cashless. जल्द ही पूरा Jharkhand cashless हो जाएगा। जी हां, यकीन नहीं हो रहा, लेकिन ये सच है। Jharkhand में ई ट्रांजैक्शन को बढ़ावा देने की पहल खुद मुख्यमंत्री रघुवर दास ने की है। मुख्यमंत्री ने जिले के डीसी और अधिकारियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात करते हुए कई निर्देश दिए और कहा कि 25 दिसंबर से पहले हर जिले के एक प्रखंड या पंचायत को cashless बनाया जाए।
28 दिसंबर के पहले हर डीसी ये सुनिश्चित करे एक ब्लॉक हमारा cashless ब्लॉक हो, cashless पंचायत हो, ये सुनिश्चित उपायुक्तगण करे। पंजीकृत व्यापारी से भी अनुरोध है कि अपनी सारी बिजनेस सिस्टम वो cashless इकोनॉमी की ओर ले जाए।
सीएम रघुवर दास ने ई ट्रांजैक्शन को सिर्फ शहरों तक ही नहीं बल्कि पंचायत स्तर पर आगे बढ़ाने का निर्देश दिया है, ताकि गांव को भी इससे जोड़ा जा सके। इसके लिए उन्होंने बेरोजगार युवकों की टीम बनाने के लिए कहा है। साथ ही मोबाइल के जरिए पेमेंट को बढ़ावा देने पर भी जोर दिया। तो दूसरी तरफ कारोबार को और आसान बनाने के लिए कारोबारियों को ई ट्रांजैक्शन के जरिए लेन देन करने के निर्देश दिए।
Jharkhand पूर्णतः cashless स्टेट बने और इसके लिए उन्होंने यह भी निर्देश दिया कि चाहे वो शहर हो या गांव हो, लोग अपनी जरूरत की वस्तुओं की खरीदारी का खर्च मोबाइल बैंकिंग, डेबिट कार्ड और इंटरनेट बैंकिंग का उपयोग शुरू करने की पहल होनी चाहिए। यूथ टीम फिर गांव में जाकर गांव के लोगों को मोबाइल बैंकिंग के बारे पूरी जानकारी दे।
Jharkhand के मुख्यमंत्री जहां एक ओर Jharkhand को cashless करने की कोशिश में है, तो वहीं पुलिस प्रशासन भी पीछे नहीं है। रांची पुलिस भी cashless ट्रांजैक्शन को बढ़ावा देने के लिए पुलिस महकमे को ट्रेनिंग दे रहा है। यानी रांची पुलिस लोगों की सुरक्षा के साथ साथ अब ई ट्रांजैक्शन के गुण सिखाती भी नजर आएगी।
जवानों को मोबाइल वैलेट के बारे में, ऑनलाइन वैलेट के बारे में, कैसे बिजली का बिल, बैंक का बिल, बच्चों की स्कूल की फीस, शॉपिंग, अन्य प्रकार के ऑर्डर ऑनलाइन किए जा सकते हैं ट्रांसपेरेंट तरीके से, उस दिशा में उनको ट्रेनिंग दी जा रही है।
रांची पुलिस लाइन में आयोजित इस वर्कशॉप में सभी एसपी, डीसीपी, जवानों के साथ साथ महिला शक्ति कमांडो भी शामिल हुई। इस दौरान उन्हें उन तमाम तरीकों के बारे में बताया गया जिसके जरिए ई ट्रांजैक्शन को बढ़ावा दिया जा सकता है। तो वहीं ई ट्रांजैक्शन के दौरान रखी जाने वाली सावधानियों के बारे में भी बताया गया। ट्रेनिंग के दौरान इन लोगों ने पुलिस महकमे के अलावा 5-5 लोगों को ई ट्रांजैक्शन की ट्रेनिंग देने का संकल्प भी लिया।
ऑनलाइन ट्रांजैक्शन से हम लोग को जानकारी मिला है कि कभी भी बैंक या
कहीं जाना नहीं पड़ेगा।
जाना नहीं पड़ेगा, अपना मोबाइल के थ्रू ही हम लोग को पैसा जमा करना पड़ेगा। और इससे हम लोग को सुविधा हो रहा है कि कभी कोई भी दुकान से कुछ सामान ले रहे हैं या कोई खरीदारी कर रहे हैं तो हम लोग घर बैठे ही अपना दुकान में पेमेंट कर सकते हैं।
आप पेमेंट कर सकते हैं मोबाइल।
लेकिन इस हकीकत से भी मुंह नहीं मोड़ा जा सकता है कि Jharkhand आज भी तकनीक के मामले में पीछे है। ऐसे में जाहिर सी बात है, इसे पूरी तरह से लागू करना सरकार और प्रशासन के लिए एक बड़ी चुनौती होगा। लेकिन Jharkhand सरकार और रांची पुलिस की ये कोशिश अगर रंग लाती है तो न सिर्फ cashless ट्रांजैक्शन करने वाला Jharkhand देश का पहला राज्य बन जाएगा, बल्कि रांची पुलिस भी अपने नाम ई ट्रांजैक्शन को लेकर एक नया कीर्तिमान स्थापित कर लेगी। रांची से सनी शरद के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, इंडिया 24/7।